आज का पहला जो क्वेश्चन है करंट अफेयर का वो ये है कि हरियाणा के किस जिले में नीरज चोपड़ा के नाम पर पहली बार ओपन जैवलिन थ्रो चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। ओपन जैवलिन थ्रो चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा हरियाणा के करनाल जिले के अंदर। ऑप्शन नंबर ए है इस सवाल का बिल्कुल ठीक रहेगा। टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल इन्होंने जीता था, कौन सी तारीख को? सात अगस्त को जीता था 2021 के अंदर। और इसी करके 7 अगस्त को इस बार जो है ना हम लोग जैवलिन थ्रो डे सेलिब्रेट करने वाले हैं। पहला जैवलिन थ्रो डे होने वाला है और इन्हीं को ही सम्मानित करने के लिए अभी रिसेंटली जो है ना करनाल के अंदर एक, करनाल के कर्ण स्टेडियम में जो है ना अभी रिसेंटली एक ओपन चैंपियनशिप होने वाली है। ये जो नीरज चोपड़ा हैं ये हरियाणा के पानीपत जिले के गांव खंडरा के रहने वाले हैं। गोल्डन बॉय के नाम से इनको खैर जाना जा ही रहा है, ठीक है। तो चैंपियनशिप जो है ना 6 से 7 अगस्त को होने वाली है, ये भी याद रखना, 6 और 7 अगस्त को। एथलीट डॉट इन पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए 22 जुलाई से जो है ना वो ओपन होगा। सीनियर अंडर 20, 18, 16 और 14 वर्ग के लड़के और लड़कियां जो है ना इसके अंदर भाग ले पाएंगी। अच्छा, करनाल की अगर मैं बात करता हूं तो करनाल से रिलेटेड एक very very important current affair कहिएगा या क्वेश्चन या न्यूज़ कहिएगा। करनाल से जो है ना लघु सूक्ष्म सूक्ष्म लघु और मध्यम जिसको आप एमएसएमई कहा करते हैं उसको बढ़ावा देने के लिए एक पहल की शुरुआत की गई थी 23 फरवरी 2022 को, जिसका नाम है पद्मा। इस पद्मा का फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, programme to accelerate development for MSME advancement. जरूर याद रखिएगा, programme to accelerate development for MSME advancement. इसको शुरू किया गया था 23 फरवरी 2022 को हरियाणा के सीएम साहब ने, के साथ में हरियाणा के डिप्टी सीएम भी साथ में थे दुष्यंत चौटाला ने, करनाल से इसे स्टार्ट किया था। इस योजना से पच्चीस हजार करोड़ रुपए जो है ना निवेश करने का अनुमान है, मतलब इन्वेस्टमेंट की जाएगी इस योजना के तहत। इसका मतलब मोटिव क्या है आप पूछेंगे तो देखो मोटिव ये है कि हरियाणा के जितने भी ब्लॉक है वहां पे उन ब्लॉक को सेल्फ डिपेंडेंट बनाना, वहां की इंडस्ट्री है उसको ग्रो करवाना, या यूं कहिएगा इंडस्ट्रियल जो है ना उसको ग्रोथ में हिस्सा देना। के अलावा जो वहाँ के लोकल लोग हैं या लोकल युवा है उनको रोजगार देना, ताकि बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि अंत्योदय परिवार मतलब एक लाख अस्सी हज़ार से जिनकी आय कम है सालाना, उनको जो ना इस आय तक लेके आना या इससे भी ज़्यादा लेके जाना, तो यही इस पद्मा योजना का सीधा सीधा उद्देश्य है। तो पद्मा योजना की शुरुआत हुई थी करनाल से हुई थी, तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस को इसकी शुरुआत की गई थी। इसके अलावा करनाल के अंदर ही ना एक अंतर्राष्ट्रीय लेवल का क्रिकेट स्टेडियम भी बनाया जा रहा है, उसको भी याद रखना। दुनिया में सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम गुजरात के अंदर है और उसका नाम पहले मोंटेरा क्रिकेट स्टेडियम था, लेकिन वर्तमान में नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम है और उसका उद्घाटन किया गया था चौदह फरवरी दो हज़ार बीस को डोनाल्ड ट्रंप ने किया था, याद हो तो आप लोगों को।
इसके अलावा करनाल जिले से ही एक समर्पण पोर्टल है, उसका शुभारंभ किया गया था, एक अप्रैल के दिन स्टार्ट किया गया था, 2021 में स्टार्ट किया गया था। अब ये समर्पण पोर्टल क्या है, ये एक अनोखा वॉलंटियर कार्यक्रम है, ये हरियाणा सरकार की पहल है। मतलब कोई घर बैठे आ, किसी चीज़ में योगदान देना चाहता है, बहुत ऐसे लोग हैं जो समाज सेवी टाइप के होते हैं, समाज की सेवा करना चाहते हैं, तो हरियाणा के लिए सेवा के लिए एक प्रकार का पोर्टल लगाया है। लगभग इसके भागीदारी के क्षेत्र नौ हैं और डिपार्टमेंट लगभग बारह जोड़े हैं। उनतीस कैटेगरी बनाई है अलग से, जैसे कोई खेल मित्र बनना चाहता है, कोई वृक्ष मित्र बनना चाहता है, कोई एजुकेशन में, कोई किसानों में, कोई स्वच्छता में, कोई स्किल डेवलपमेंट में, कोई सामाजिक ऑडिट में, कोई किसी स्कीम का सर्वेक्षण करने के मामले में, कोई women and child development department में, तो इन ये वॉलंटियर्स के फील्ड है। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री ने जो है ना हुनर एप्लीकेशन जो है ना चंडीगढ़ के अंदर ये हुनर एप्लीकेशन और के साथ में समर्पण पोर्टल कहिएगा, ये लॉन्च किया था 25 सितंबर 2021 को। 25 सितंबर को शायद आप लोगों को पता होगा, दुष्यंत चौटाला साथ में थे ही थे, तो ये एक प्रकार की जो है ना जयंती मनाई गई थी, ठीक है ना। तो ये तो पॉइंट आप लोगों को वैसे भी याद रहना ही रहना चाहिए, ठीक है। और एक बात और है कि करनाल जिले से ही मुख्यमंत्री गरीब परिवार, ठीक है ना, अच्छा सॉरी ये एक अप्रैल मुझसे गलत लिखा गया, एक अप्रैल को तो अंत्योदय परिवार योजना थी, ये 25 सितंबर है, ठीक है ना, इसको करेक्ट कर लेना, 25 सितंबर है, 25 सितंबर 2021 है। समर्पण पोर्टल 25 सितंबर 2021 को लॉन्च किया गया था। अंत्योदय योजना ना ये है एक अप्रैल को, ठीक है ना, एक अप्रैल 2021 को है ये, ठीक है। तो ठीक है, अंत्योदय योजना है। अब ये क्या है सर, तो आप बहुत अच्छे से पता है, एक लाख अति गरीब परिवार, अति गरीब परिवार मतलब क्या है, जिनकी सालाना इनकम जो है ना वो पच्चीस हजार भी नहीं है। सबसे ज्यादा गरीब हरियाणा में फरीदाबाद में है तकरीबन, और सबसे कम गरीब जो है ना हरियाणा में वो पंचकुला के अंदर है। तो लगभग लोगों को एक लाख अस्सी हजार की इनकम तक लेके जाना, ये रहा। एक अप्रैल से मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान की योजना की शुरुआत हुई है, ये भी करनाल से हुई है, याद रखना आप लोग। अंत्योदय परिवार उत्थान योजना का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यही है कि कम आय वाले ऐसे परिवार हैं उनकी पहचान करना। कैसे पहचान करेंगे? ट्रिपल पी, परिवार पहचान पत्र से उसकी पहचान करेंगे। इसकी घोषणा हुई थी 27 फरवरी 2021 को और स्टार्ट किया गया 1 अप्रैल 2021 को स्टार्ट किया गया। इसे कब स्टार्ट किया गया? इस योजना की घोषणा जो है ना हुई थी गुरु रविदास जी के 644वें जन्मदिवस के अवसर पे इसे योजना की घोषणा की गई और स्टार्ट तो 1 अप्रैल को ये हो ही गई थी।